नमस्कार दोस्तों टियाच अजुकेशन चैनल में आज आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे कोशन्स बताने वाला हूं जो आपकी पॉलिटेक्निक के एक्जाम में आपकी बहुत मद्द करने वाले हैं तो आएए स्टार्ट कर चैप्टर हमारा कॉडिनेट जमेटरी यानि की निर्दसंग जियामिति इसमें कुछ इंपॉटन कोशन्स में आपको आज बताऊंगा जो कि आपकी पॉलिटेक्निक एक्जाम में बहुत मद्द करेंगे इसी करके कुशन्स पॉलिटेक्निक एक्जाम में आते हैं तो हमने लिए हैं दो पॉइंट P और Q यह दो पॉइंट हैं हमरा पास फी और Q हमें find करना है इनके बीच का distance की इसके बीच की में दूरी क्या है थेक है तो दूरी निकालने का युप फ़र्मला होता है फॉर्मला देखिए X square X2 minus X1 square plus Y2 minus Y1 square यह जो formula है हमारा यह distance निकालने का formula अब बात आती है कि X1 और X2 यह सब है क्या तो पहले इसको हम लेते हैं X1 इसको लेते हैं Y1 यह है हमारा X2 यह हमारा Y2 X2 मैंने minus 5 माना हुआ है तो X2 किज आएगा minus यह X2 मैंने minus 1 माना हुआ है तो X2 किज आप रहेगा minus 1 यह minus और X1 हमारा minus 6 तो bracket में minus 6 इसका square कर देंगे plus Y2 हमारा minus 5 यह minus Y1 is 7 इसका square इस प्रकार से हम करेंगे तो minus 1 और minus minus plus जाएगा 6 इसका square और यह जाएगा minus 5 minus 7 minus 12 square यह minus 1 है और plus 6 है तो 5 आजाएगा इसका square होगा यह होजाएगा इसका square करने पर आएगा 144 5 का square करेंगे 25 144 तो अनों को add करने पर आएगा 169 और हूट solve करेंगे तो 13 यानि कि P और Q के 20 में जो distance है वह है 13 इस तरीके से आपको समझा गया होगा बिंदो यह cos theta, sin theta और sin theta minus cos theta के बीच के दूरी गयाद करने है जैसे कि एक point यह दिया हुआ है और एक point यह इन दोनों के बीच में distance कैसे निकालेंगे और यह है मैं यह point दे रखा है cos theta और sin theta और यह point दिया है हमाने लिजिए sin theta minus cos theta तो इन दो point के बीच में दूरी निकालेंगे तो सबसे पहले हम जानेंगे इसका formula हमारे पास formula होता है distance निकालने का formula है हमारे पास x2 minus x1 square plus x y2 minus y1 square इस formula हम निकालेंगे distance यानि की दूरी तो देखिए x2 हमारे पास है sin theta minus x1 हमारे पास cos theta plus y2 है cos theta minus यह minus का जोरी y2 हमारे पास minus cos theta है और यह minus और y1 हमारे पास sin theta ठीक है जोगा यह बन गया एक हमारे फर्मुला a minus b का whole cube का formula बन चुका है तो इसे solve करेंगे तो आएगा sin square theta plus cos square theta फिर minus 2 sin theta cos theta ठीक है फिर यह plus हो जाएगा इसका इस फार्मुला बनेगा वारे पास यह जाएगा cos square theta plus sin square theta और plus 2 cos theta और sin theta ठीक है यह और यह सेम है इसे आगे पीछ से भी क्याजा सकता है कि यह और यह से कट जाएगा ठीक है और आपको पता है साइन स्क्वार प्लस कॉस स्क्वार वन होता है और यह भी वही होता है कॉस स्क्वार प्लस साइन स्क्वार वन होता है तो हम इसके जगह पर लिखेंगे 1 प्लस और इसके जगह पर भी लिखेंगे 1 यानि कि हमारा अंसर आएगा रूट 2 तो इस तरीके से हम अंसर निकाल सकते हैं इस टैप के कुशन का अब हम नेक्स कुशन देखते हैं समझने के लिए हमने एक और वैसा ही कुशन दिया है इन दोनों पॉइंट के बीच में दूरी फाइंड करना है ठीक है तो हमने अभी देखा तक दिस्टेंस का जो फॉर्मला होता है वो हमार पास ये फॉर्मला है एक्स टू माइनस एक्स वन स्क्वाइर प्लस y2 मैंनस y1 का स्कुवाइर ये मर पास दूरी निकालने का फॉर्मला है जब दो पॉइंट की बीच में दूरी निकालते हैं तो हम क्या करते हैं माल लेते हैं एक्स तू इसको माल लेते हैं 0 माइनस और एक्स वन ये हो जाएगा a cos 35 ठीक है इसका square करेंगे plus y2 मान लेते हैं इसको a cos 65 ठीक है और minus 0 square ठीक है तो 0 minus होता नहीं है अब पता है minus a cos 35 का square करेंगे तो जाएगा a square और cos square 35 ठीक है प्लस उसी प्रकार से दर भी हो जाएगा a square cos square 65 ठीक है a square a square दोनों में कॉमा ना रहा है a square को हम बहार ले लेते हैं यह हो जाएगा cos square 35 plus cos square 65 ठीक है अब आगे देखिए a square और आप जानते ही है कि जो cos square 35 के जगे पर में लिख सकते हैं जिसके मालो cos square 90 minus 65 लिख सकते हैं और a square हो जाएगा और यह बन जाएगा मारा sin square 65 plus cos square 65 ठीक है तो a जो है उसका बहार निकाल सकते हैं अभी देख लिजिए यह a square हो जाएगा और इसकी value जाएगी one इसको multiply करेंगे तो a square ही आएगा ठीक है इसको multiply करेंगे a square आएगा और इसको हम लिख सकते हैं a तो इसका अंसर हमार आएगा अब हमने दूसरा question लिया है इसमें देखे यह दि बिंदू four comma p है और यह one comma zero के बीज की दूरी पाच है तो पी कमान ग्याद किजिए यह दो point दे रखे हैं ठीक है और इनके बीच का distance five है हमें इसकी पी की value find करनी होगे ठीक है तो देखी कैसे करते हैं अभी थोड़े पर हमने सीखा था कि दो point की बीच में distance कैसे निकालते हैं इसमें distance already five दे रखा है अब में पी की value निकालनी है जो नहीं दिये तो formula वही होगा फॉर्मला था हमारा x2-x1 इसका square और प्लस में y2-y1 इसका square ठीक है यमारा formula था इसी तरीके सम करेंगे और यह मानते हैं one minus four हो गया यह x1 square हो जाएगा यह y2 हो जाएगा zero minus और यह जागा पी इसका square ठीक है और इसमें distance five दिया वाता हम यहां पर five लिखेंगे ठीक है जैसे हम से root को अटाएंगे तो यहां पर square हो जाएगा ठीक है और यह minus करने पर आएगा minus three का square और यह हो जाएगा minus p का square यहां पर 25 हो जाएगा यह 9 और इदर e square 25 यह minus हो जागा जाकर equal में e square इससे minus करेंगा एगा 16 इसक्वाइर ठीक है अब इसक्वाइर को डाने पर लाएंगे रूट और पी याने की पी की जो वैल्यू आएगी फोर इस परकार से हम वैल्यू भी निकाल सकते हैं तो मैं स्वाओं यह फें मेरा ऩहिंगे वीडियो फश्शन्द आई होगी आपको समझ आगया होका local यह बताया सब्सक्राइब नहीं किया तो में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकी इस प्रतार की आप नहीं भी वीडियो आप देखते रहें ध क्योंकि मैं नहीं वीडियो बनाता रहता हूं अब हम मिलेंगे नेक्स zijसे हैं